आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत स्पेशल होने वाला है। एक ऐसी बम्पर strategy मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं जो आपको लाइफ लॉन्ग काम आने वाली है और जिसमें आपको काफी बम्पर प्रॉफिट होने की पॉसिबिलिटी काफी हाई है। एक ऐसी strategy है जिसके बेसिस पे बाय और सेल दोनों इंडिकेशन मिलेंगे, जिसका risk to reward ratio minimum one is to three होगा, वन इज टू फाइव और वन इज टू टेन भी आपको कई बार आराम से मिल जाएगा, जिसमें फेक सिग्नल्स काफी कम होंगे। अगर आप पोजिशनल ट्रेडिंग या फिर स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं आराम से कर सकते हैं डेली कैंडलस्टिक यूज करके। अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करना चाहते हैं थर्टी मिनट्स कैंडलस्टिक यूज कीजिए और आराम से आपका काम हो जाएगा। इस strategy को कभी भी थर्टी मिनट्स के छोटे टाइम फ्रेम पे यूज मत करिएगा। Thirty minutes is the minimum time frame जो आपको यूज करना है। ऊपर के लेवल पे आप जितना टाइम फ्रेम चाहे बड़ा आराम से सकते हैं। एक ऐसी strategy जो आपको स्टॉक्स में भी और इंडेक्स में दोनों जगह बहुत ही अच्छी तरीके से अप्लाई हो जाएगी। अगर आप एक्साइटेड हो चुके हैं तो लाइक अभी से ही कर दीजिएगा और इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप चलते हुए इस वीडियो को देख लेंगे और आपका काम हो जाएगा, नहीं होगा। प्रॉपरली बैठ के ढंग से पेन और कॉपी लेके बैठेंगे तो आपको वैल्यू मिलेगी बहुत ज्यादा। इस वीडियो में बिल्कुल बेस से स्टार्ट करूंगा और एक एक ब्लॉक आपके लिए बढ़ाता जाऊंगा। इस strategy में हम यूज करने वाले हैं Bollinger bands को। Bollinger bands क्या होता है, ये क्यों काम करता है, कैसे हम Bollinger bands की सक्सेस का रेशियो बढ़ा सकते हैं, हमारी strategy क्या है, हमारी strategy डिफरेंट टाइम फ्रेम में विथ एग्जांपल कैसे काम होती है, हमारा स्टॉप लॉस कहां पे होना चाहिए, सब कुछ सिंगल वीडियो में डिस्कस होने वाला है। अब हम सीधा चलेंगे स्क्रीन के ऊपर और बिल्कुल बेसिक पॉइंट से शुरू करते हैं आज का वीडियो। Let's go. सबसे पहले हम आ चुके हैं स्क्रीन पे। निफ्टी का चार्ट यहाँ पे नॉर्मली लगा है और डेली लगा हुआ है। सबसे पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि हमें Bollinger bands मिलेगा कहां। देखिए, जैसे ही आप बी टाइप करेंगे सबसे पहले आपको ही Bollinger band मिल चुका है, ये आपके सामने स्क्रीन पे लग गया है। इसकी सेटिंग्स पे चले जाइए और एक बार हम समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे 20 लेंथ लगी हुई है, 2 स्टैंडर्ड डिविएशन है। यहाँ पे हमारे लिए 3 लाइंस लगी हुई है। बेसिक लाइन जो Bollinger band की लाइन है, upper line and lower line, ये हमारा बेसिक सेटअप हो रखा है। अब आप ये समझिए, सबसे पहले ये Bollinger band होता क्या है। ये जो बीच की लाइन आपको दिख रही है, जो बेसिक लाइन है, ये आपका 20 डे मूविंग एवरेज की लाइन हो गई है। 1 स्टैंडर्ड डिविएशन, 2 स्टैंडर्ड डिविएशन ऊपर चले गए हैं, नीचे की साइड 1 2, 2 स्टैंडर्ड डिविएशन हम नीचे जा चुके हैं। तो ये कंप्लीट रेंज हो चुकी है। ये मैं बताता क्या है, सपोज करते हैं अगर हम एक अजम्पशन लेते हैं कि इंडिया में जेंट्स की हाइट क्या होती है, एक अजम्पशन ये हो सकता है कि एवरेज हाइट तो होती है 5'7 के आसपास, जो ये आपकी बीच की लाइन हो गई। ये मैक्सिमम ऊपर की साइड चल जाती है 6'3 तक और नीचे की साइड चल जाती है 5 फुट तक। तो ये हो गया है कंप्लीट बैंड जिसके अंदर सारी की सारी हाइट आपको आती हुई मिल जाएगी। अब ये Bollinger band हमें बताता क्या है और ये क्यों काम करता है, उसके लिए आपको समझना पड़ेगा एम्पेरिकल रूल। ये थोड़ा स्टैटिस्टिक का रूल है, आप ये समझिएगा।
जब भी आपने किसी भी चीज का मीन ले लिया है, उस मीन से जब आप एक स्टैंडर्ड डिविएशन ऊपर और नीचे प्लॉट कर देते हैं, जितने भी आपके डेटा है उसका 68% डेटा यहां पे फॉल हो जाएगा। अगर आपने टू स्टैंडर्ड डिविएशन ले लिया है तो 95% ऑफ द डेटा इसके अंदर में आने की प्रोबेबिलिटी हो जाती है, और अगर आपने थ्री स्टैंडर्ड डिविएशन ले लिया है तो 99.7% डेटा आपका इसी थ्री स्टैंडर्ड डिविएशन के अंदर आता रहेगा। अभी तक का मैं पॉइंट आपको समराइज कर देता हूं। ये आपकी बीच की लाइन है 20 डे मूविंग एवरेज की लाइन, ये आपका टू स्टैंडर्ड डिविएशन लगा हुआ है। अभी हम फॉर द टाइम बीइंग एक काम करते हैं, इसको टू स्टैंडर्ड डिविएशन की जगह वन स्टैंडर्ड डिविएशन करते हैं। आप देखेंगे कि काफी लाइन यहां पे बाहर भी जा रही है, क्योंकि हमारा रूल क्या कहता है, वन स्टैंडर्ड डिविएशन में स्टैटिस्टिकली लॉन्ग पीरियड में 68% डेटा इन स्टैंडर्ड डिविएशन के अंदर आएगा। इसी की जगह सपोज करते हैं हम यहां पे स्टैंडर्ड डिविएशन बढ़ा देते हैं, बढ़ा के हम स्टैंडर्ड डिविएशन थ्री का कर देते हैं 99.7, यानी कि ऑलमोस्ट सारी की सारी लाइंस आपको स्टैंडर्ड डिविएशन के अंदर ही कैंडलस्टिक मिलने वाली है। एक आधा छोटी मोटी कैंडल इधर उधर ऊपर नीचे जा सकती है, पर क्योंकि थ्री स्टैंडर्ड डिविएशन आपने ले लिया है, मोटा मोटी आपकी सारी की सारी कैंडल्स इसी थ्री स्टैंडर्ड डिविएशन के अंदर रेंज में आती जाएगी। मतलब थ्री स्टैंडर्ड डिविएशन का मतलब क्या हो गया कि इंडिया में मैक्सिमम हाइट सात फुट की हो सकती है और मिनिमम हाइट चार फुट की हो सकती है, और एवरेज हाइट हमने मान ली है 5.5 की। अगर मैं ये डेटा आपको दे दूं तो आप किसी भी मेल की हाइट यहां पे चेक कर लीजिए, मेजॉरिटी चांस 99.7% टाइम यही प्रोबेबिलिटी है कि इसी के अंदर आपको हाइट मिलेगी। बस यही बता रहा है आपको कंप्लीट Bollinger band की चीज। आई होप आप समझ चुके हो कि Bollinger band हमें क्या बताने की कोशिश कर रहा है। और स्टॉक मार्केट में ना जितनी भी कैंडलस्टिक होती है या स्टॉक मार्केट का बेसिक नेचर होता है, वो नेचर ये होता है कि एक समय आता है जहां पे स्टॉक मार्केट बहुत ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट कर लेता है और फिर उस कॉन्ट्रैक्शन के बाद एक्सपैंड करता है। कॉन्ट्रैक्शन, एक्सपेंशन, कॉन्ट्रैक्शन, एक्सपेंशन, ये साइकिल स्टॉक मार्केट में चलती रहती है। तो जब हमने Bollinger band में सबसे पहले 20 डे मूविंग एवरेज की लाइन लगाई और ऊपर टू स्टैंडर्ड डिविएशन और नीचे टू स्टैंडर्ड डिविएशन ले लिया, ये हमारी टोटल रेंज हो चुकी है। एक ऐसा समय आएगा जहां पे ये रेंज बहुत ज्यादा क्लोज आ जाएगी, एकदम चपटी हुई सी रेंज मिलेगी। जब ये चपटी हुई सी रेंज होगी तब आपका 20 डे मूविंग एवरेज की लाइन एकदम स्ट्रेट होगी। 20 डे मूविंग एवरेज की लाइन आपकी एकदम स्ट्रेट हो गई और ऊपर नीचे जो स्टैंडर्ड डिविएशन की लाइन है वो बहुत ज्यादा क्लोज आ चुकी है। मतलब मार्केट अभी कॉन्ट्रैक्शन में है। कॉन्ट्रैक्शन का फेज के बाद मार्केट को एक्सपेंशन के फेज में जाना होता है। इसी को हम ढूंढने की कोशिश करेंगे और यही है हमारी strategy. बहुत सिंपल सी strategy है। strategy सिंपल सा ये बोलता है कि जब आपकी 20 डे मूविंग एवरेज की लाइन, यानी कि जो आपकी बेस लाइन होती है Bollinger band की, जो मिडल लाइन होती है, वो बिल्कुल स्ट्रेट हो जाए, टू स्टैंडर्ड डिविएशन ऊपर और टू स्टैंडर्ड डिविएशन नीचे, मतलब जो आपका Bollinger band होता है वो बहुत क्लोज आ जाए, उसके बाद प्राइस एक्शन पे जिस भी साइड में मार्केट का मूव होगा वो आपको एक सस्टेनेबल मूव मिल सकता है और इसी को हम ट्रैक करने की कोशिश कर रहे हैं। अब हम चलते हैं वापस से स्क्रीन पे और एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। अब हम आ चुके हैं स्क्रीन के ऊपर और इस स्क्रीन के ऊपर मैं आपको सबसे पहले डेली कैंडलस्टिक रखा हुआ है, अंबुजा सीमेंट है, Bollinger band two standard deviation के साथ लगे हुए हैं आपके लिए और इस एग्जाम्पल से हम सारे के सारे रूल्स भी समझ लेंगे, इस कंप्लीट strategy के कंप्लीट strategy को समझने की कोशिश करते हैं। इस पीरियड को देखिए, आपकी जो बेसिस लाइन है, जो आपकी बीच में येलो लाइन जा रही है, वो एकदम स्ट्रेट हो चुकी है और जो मूविंग एवरेजेस है ऊपर और नीचे के वो बहुत ज्यादा पास में आ चुके हैं। ये हो गया है हमारा कॉन्ट्रैक्शन का पीरियड। जितना लंबा होगा कॉन्ट्रैक्शन का पीरियड उतना ही बड़ा एक्सपेंशन या उतना ही बड़ा आगे आने वाले समय में फट सकते हैं चार्ट। आपने कई बार मुझे सुना होगा कि देखो ये स्टॉक बहुत ज्यादा कंसोलिडेट कर रहा है, बहुत ज्यादा चिपटा हुआ है, एक बहुत लो वॉल्यूम से काम कर रहा है एक छोटी सी रेंज में। जब भी फटेगा बड़ी रेंज से फटेगा। यही मैं यहां पे आपको वापस से समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अब आप यहां पे क्या करेंगे, इस कंप्लीट strategy में आपको अपर ब्रेकआउट का एरिया और लोअर ब्रेकडाउन का एरिया मार्क करना है प्राइस एक्शन के बेसिस पे। ये हो गया है आपकी ऊपर की लाइन, ठीक है। इसके ऊपर जाएगा तो मेरी एंट्री ट्रिगर होगी। इसके नीचे प्राइस एक्शन पे आपको प्योरली देखना है कि इसके पहले के लोज क्या बने हुए हैं इस कंप्लीट रेंज का। ये मेरे लोज है, ये मेरा लो है, तो इस लो के बेसिस पे मैंने मेरा नीचे का ले लिया। अगर ये ब्रेकडाउन होता तो मैं शॉर्ट करता, क्योंकि शॉर्ट होने के बाद भी ये बहुत तेजी से नीचे आता, एक लंबे कॉन्ट्रैक्शन के बाद एक्सपेंशन होता। यहां पे मेरा एंट्री ट्रिगर हुई है, एंट्री कैंडल मेरी ये हो गई है ट्रिगर, जो ऊपर गई है वो ट्रिगर हो गई है। स्टॉप लॉस मेरी ये रेंज हो जाएगी, एंट्री ये कैंडल है, स्टॉप लॉस मेरा ये जो बेसिस की लाइन येलो लाइन है ये मेरा स्टॉप लॉस हो गया। टारगेट वन इस टू थ्री का मिनिमम, वन इस टू फाइव हम लेने की कोशिश करेंगे, वन इस टू टेन मिल गया तो मजे आ गए। अब हम देखते हैं कि हमें इस पर्टिकुलर पोजीशन में मिला क्या है एक्चुअली में। ये है आपका स्टॉप लॉस का एरिया, ये हुआ है आपके जो रेंज में गया है वन इस टू एट आपको आराम से मिला है, जिसमें मैंने वह सिनेरियो ले लिया कि आपने एंट्री इस कैंडल पे नहीं इसकी नेक्स्ट कैंडल पे ली है। अगर आप इसी कैंडल पे एंट्री लेते हैं तो आपका वन इस टू टेन के ऊपर का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बहुत प्यारी तरीके से मिल रहा है। आप आराम से अपने माइंडसेट के अकॉर्डिंग ट्रेल कर सकते हैं। और ये हो गया है आपकी कंप्लीट strategy. इस कंप्लीट strategy में आपका स्टॉप लॉस बहुत डिफाइंड है, आपका टारगेट बहुत डिफाइंड है, एंट्री बहुत डिफाइंड है। वैसे पता है आपको, जितने भी लोग Bollinger band को यूज करते हैं वो कहते हैं कि जैसे ही Bollinger band के ऊपर रेंज में आए शॉर्ट कर दो, शॉर्ट कर दो, शॉर्ट कर दो।
जब भी मार्केट एक लंबे कॉन्ट्रैक्शन के बाद एक्सपेंशन करने की कोशिश करेगा, अगर पहले लंबा कॉन्ट्रैक्शन का पीरियड है और उसके बाद ये एक्सपेंशन हो रहा है, Bollinger band जुड़ जा रहे हैं, इस समय अगर आपने वो वाली स्टाइल यूज करी कि जैसे ही Bollinger band के ऊपर गया स्टॉक को नीचे आना जरूरी है, आप बहुत बुरा फंसोगे। ये देख सकते हो स्टॉक चार सौ रुपए का साढ़े पांच सौ रुपए का हो चुका है, डेढ़ा हो गया है स्टॉक। और अगर आप शॉर्ट कर रहे थे तो शॉर्ट करते ही जा रहे थे हर रेंज में। इसीलिए कभी भी Bollinger band जब एक लंबे कॉन्ट्रैक्शन के बाद एक्सपेंशन कर रहा हो तो हमें हमारी वाली strategy को यूज करना है। दोनों साइड की रेंज को मार्क कर लेना है, जिस भी साइड का ब्रेकआउट हो। एक छोटा सा यहां पे आपको 10 पॉइंट का स्टॉप लॉस था और बड़ा 100 पॉइंट से ऊपर का टारगेट मिल गया, आराम से आपका काम हो गया है। पोजिशनल इन्वेस्टिंग का ये बहुत ही परफेक्ट एग्जाम्पल हो चुका है। ये हम आ चुके हैं सेकंड एग्जाम्पल में। अभी पहले हम डेली के एग्जाम्पल चेक कर लेंगे, उसके बाद मैं आपको इंट्राडे की भी एग्जाम्पल दिखाने वाला हूं, स्टडी करने वाला हूं, और अब आपको पता चलेगा सेकंड एग्जाम्पल में। जितना लंबा ये कॉन्ट्रैक्शन का पीरियड होगा उतना ही लंबा आपके मूव की एक्सपेक्टेशन होगी। क्या कॉन्ट्रैक्शन के पीरियड छोटे भी हो सकते हैं? मैं छोटे के भी एग्जाम्पल आपको इसी चार्ट में आगे ले जाके दिखा दूंगा, पर अभी आप लंबे कॉन्ट्रैक्शन पीरियड में आपकी प्रोबेबिलिटी सक्सेस की काफी हाई होती है। यहां पे आप सबसे पहले देख रहे हो एक बहुत छोटी सी रेंज में बिल्कुल सीधा हो चुका है, बीच की 20 डे मूविंग एवरेज की लाइन, छोटा सा कॉन्ट्रैक्शन चल रहा है। अपर रेंज आपने मार्क कर ली, लोअर रेंज आपके लिए रफली यहां पे मार्क हो जाएगी, ये आपकी लोअर रेंज मार्क हो गई। जिस भी साइड में ब्रेक होगा, देखिए आप देख रहे होंगे कि मैं रेंज बहुत ज्यादा सेफ होते हुए बड़ी की बड़ी रेंज मार्क कर रहा हूं ताकि हमारे फॉल्स सिग्नल कम हो जाए। अगर आपको फॉल्स सिग्नल कम करने हैं तो रेंज आपको थोड़ी सी बड़ी भी मार्क करोगे कोई दिक्कत नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता। यहां पे आपकी एंट्री हुई, ये आपका स्टॉप लॉस हो गया, टारगेट आपके सामने ओपन है, आप चलते जाइए, मिलता जाएगा इस एक्सपेंशन के पीरियड में बहुत लंबा टारगेट। एक बार अगर मैं पोजीशन वाइज लेने की कोशिश करूं वापस से, इस कैंडल पे आपकी एंट्री हुई है और ये आपके प्राइस आया है वन इस टू टेन का टारगेट आपको वापस से मिला है। जबकि मैंने यहां पे, मैं चाहता तो इसकी छोटी रेंज भी बना सकता था, पर छोटी रेंज के चक्कर में कभी मत फंसिएगा, क्योंकि वहां पे आपका सपोज करते इसमें होगा क्या, जब आप इस सेम strategy को यूज करेंगे ना, आप ये रेंज मार्क करके काम करने की कोशिश करेंगे। जब आपने इस रेंज को मार्क करके काम किया तो आपने इस, इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल को तो आपको प्रॉफिट लंबा हो गया, पर आपको फॉल्स ब्रेकआउट और फॉल्स ब्रेकडाउन के भी चांसेस मिल सकते हैं। इसीलिए हमेशा जो प्रॉपर रेंज बन रही है उस रेंज के ऊपर आपको काम करना जरूरी है, हमेशा ध्यान रखिएगा। प्रॉपर रेंज आपको बिल्कुल क्लियर आंखों से दिख जाएगी कि यार ये एकदम आराम से ये प्रॉपर रेंज बनी हुई है, तो प्रॉपर रेंज से काम करना जरूरी होगा। कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं, आगे चलते। ये तो एक्सपेंशन हो रहा है, यहां पे आपको कोई रेंज नहीं मिल रही, ये आपको एक छोटी रेंज मिली है।
यहां पे आप देखोगे ये आपकी छोटी रेंज है, छोटी रेंज के टारगेट्स भी छोटे होंगे। यहां पे कैसे बनेगा आपके ऊपर का लेवल, ऊपर का लेवल आपका हो जाएगा रफली ये लेवल, नीचे का लेवल आपका बैठेगा रफली ये वाला लेवल। यहां पे ब्रेकआउट हुआ, ये हो गया। यहां पे अगर आपने नीचे की रेंज में थोड़ी सी गड़बड़ करी होगी तो यहां पे आपको थोड़ा सा पेन भी हो सकता है, पर अगर पेन भी हुआ तो उसके बाद के गेन आपके कितने अच्छे हुए हैं ये आपको आराम से मिल रहा है। यहां पे आराम से आपको वन इस टू थ्री का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मिल चुका है। इस कैंडल पे आपकी एंट्री हो गई है पहली कैंडल पे, एक दो दिन टाइम पास किया, ये आपका स्टॉप लॉस हो गया, ये आपका टारगेट हो गया, सिंपल सा हो गया है। अगर ये आपका स्टॉप लॉस, ध्यान रखिएगा, कभी भी तीन परसेंट से ऊपर का जा रहा होगा तो आपको तो फ्लैट तीन परसेंट का स्टॉप लॉस ले लेने का है, बात खत्म हो गई। अगर सपोज करते हैं ये स्टॉप लॉस मेरा पांच परसेंट का जा रहा है, आपको पांच परसेंट का नहीं लेना, आपका रूल हो गया है थ्री परसेंट का स्टॉप लॉस, बात खत्म, और ये आपकी कंप्लीट ट्रेड बैठ गई है। अब हम एक काम करते हैं, कुछ थर्टी मिनट्स की कैंडलस्टिक पे जाके कुछ और एग्जांपल्स देखने की कोशिश करते हैं। पर उससे पहले अगर अभी तक आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है, डिस्क्रिप्शन में डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स आपको मिल जाएंगे। साथ ही अगर अभी तक आपने सेवन स्पेशल स्ट्रैटेजीज का हमारा कोर्स को कंसिडर नहीं किया है, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए चलते स्क्रीन पे और थर्टी मिनट्स के एग्जाम्पल को स्टडी करने की कोशिश करते हैं इंट्राडे बेसिस ट्रेडिंग को ध्यान पे रखते हुए। ये देखिए, अब हम आ चुके हैं थर्टी मिनट्स के चार्ट पे और थर्टी मिनट्स के चार्ट पे इस कंप्लीट strategy को डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। बहुत लंबा एक कॉन्ट्रैक्शन का पीरियड, यहां पे आपका कॉन्ट्रैक्शन ही चलते जा रहा है। वैसे अगर आप इसको पहले मार्क करे हुए होंगे तो ये आपकी रेंज होगी। यहां पे इसने आपको फॉल्स ब्रेकआउट दिया और वापस ही अंदर आ गया, पर नेक्स्ट टाइम जब ये ब्रेकआउट देता है आपको बड़े टारगेट्स आपके सामने हैं, आप बहुत आसानी से यहां पे देख सकते हो। अब तो आई थिंक आपको आंखों के सामने सामने दिख रहा है कि क्या हो रहा है। यहां पे इसने क्योंकि एक बार पहले निकलने की कोशिश करी, थोड़ा सा मूव किया, पर मूव करते ही वापस से ये कंप्लीट रेंज में आ चुका था और Bollinger band को ये कभी भी निकाल ही नहीं पाया। पर यहां पे हम बोल सकते हैं कि आपका स्टॉप लॉस भी हिट हो सकता है। नेक्स्ट यहां पे इसी में हम और एग्जांपल देख लेते हैं, क्योंकि अब हम इंट्राडे देख रहे हैं तो इंट्राडे पे हमें काफी ज्यादा एग्जांपल्स मिल सकते हैं। ये आपकी लोअर रेंज, ये आपकी ऊपर की अपर रेंज, ये लोअर रेंज कटी, ये आपको इमीडिएटली इंट्राडे बेसिस पे मिल गई एक्सपेंशन। ये था आपका कॉन्ट्रैक्शन। इंट्राडे बेसिस पे आपको कंपैरेटिवली छोटे कॉन्ट्रैक्शन पे भी ध्यान देना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल एक और एग्जाम्पल लेते हैं, ये देखिए यहां पे ये एक कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। इस कॉन्ट्रैक्शन के बाद जैसे ही ये लोअर रेंज कटती है, यहां पे आपको इमीडिएटली मूव मिल गया। स्टॉप लॉस आपका बहुत छोटा सा है, शॉर्ट की साइड में ऑब्वियसली छोटे स्टॉप लॉस ही आपको मिलेंगे और आपको यहां पे one is to three, one is to four का आराम से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मिल चुका है। और इसी चार्ट में आगे चलते हैं, आपको और एग्जांपल्स मिल जाएंगे। ये देखिए यहां पे एक ये छोटी सी रेंज में फंसा हुआ है, पर क्या इसने कहीं पे भी मूव दिया है? अभी तक नहीं दिया है। आगे जाना पड़ेगा आपको और देखना पड़ेगा कि कहां ये मूव दे रहा है। ये आपके पास आ गया है एक परफेक्ट एग्जाम्पल। यहां पे आप देखेंगे ये आपकी लोअर रेंज हो गई है, ये आपकी रफली हो गई है अपर रेंज का एरिया।
यहां पे ये लोअर रेंज ब्रेक किया, छोटा सा 915, 16 या फिर 910 पे आपने शॉर्ट किया, छोटा सा 920 10 पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस और वन इज टू सेवन आराम से आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो यहां पे बैठ गया है और आपके टारगेट्स यहां पे पूरे हो चुके हैं। अगर हम एक नेक्स्ट एग्जांपल और 30 मिनट्स पे लेने की कोशिश करें, ये एकदम रीसेंट एग्जांपल जो हम ले रहे हैं एलिकॉन इंजीनियरिंग में, ये आपका यहां पे हो रहा है कंप्लीट कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन। कॉन्ट्रैक्शन के बाद एक बार इसने मूव दिया नीचे का, पर ये नीचे सस्टेन नहीं हो पाया। हो सकता है यहां पे अगर आपने लिया होगा तो एक बार आपका स्टॉप लॉस भी हिट हो गया होगा, लेकिन सेकंड टाइम में इसने आपके बहुत अच्छे वन इज टू फाइव के रिस्क रिवॉर्ड रेशियो इमीडिएटली दे दिया। तो हो सकता है जब आप नई नई strategy को देखेंगे और अगर आप बहुत जल्दी ट्रेडिंग करने की कोशिश करेंगे, कुछ स्टॉप लॉसेस हिट होंगे। फॉर एग्जांपल ये आपका स्टॉप लॉस हो सकता है अगर किसी ने ट्रेड बनाई होगी यहां पे तो, but it is absolutely okay. Risk to reward ratio आपके बहुत फेवर में है और सक्सेस की प्रोबेबिलिटी काफी हाई होने वाली है। ये एक और एग्जांपल देखिए, एलिकॉन इंजीनियरिंग में आपको दिखा रहा हूं। ये हो गया एकदम कॉन्ट्रैक्शन का समय। कॉन्ट्रैक्शन के समय पे आपकी लोअर रेंज निकल के आ रही है, रफली ये एरिया, यहां पे ये ब्रेक होती है। आराम से आप देख सकते हो कि कहां तक आपका चार्ट जाता जा रहा है। स्टॉप लॉस आपका मैक्सिमम 3%, नहीं तो रफली आपका 413 पे शॉर्ट हुआ है, 423 आपका स्टॉप लॉस है और नीचे आपको मिल गए हैं 340 तक के टारगेट्स। आप देख सकते हो एक से दो दिन में आपको पूरा का पूरा काम होता जा रहा है। मतलब ये strategy आपको हर एक टाइम फ्रेम पे काम करेगी। अब आप कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ लीजिए strategy के रिलेटेड। मैक्सिमम स्टॉप लॉस आपका 3% का होगा। जब आप नया काम करना स्टार्ट कर रहे हैं तो सबसे पहले स्टॉक पे काम करना स्टार्ट करिए और डेली कैंडलस्टिक पे स्टडी कीजिए इस कंप्लीट strategy को, क्योंकि डेली कैंडलस्टिक पे आपकी सक्सेस का रेशियो काफी हाई हो जाएगा। एक बार आपको डेली कैंडलस्टिक पे काम करते हुए समय हो गया है, आप 30 मिनट्स की कैंडलस्टिक पे काम कर सकते हैं। 30 मिनट से पहले अगर आप थोड़ा सा और सेफ होना चाहते हैं तो 1 आवर की कैंडलस्टिक पे काम करना स्टार्ट करिए और फिर 30 मिनट्स पे जाइए। धीरे धीरे हमें हमारा लेवल और नंबर ऑफ ट्रेड्स बढ़ानी चाहिए। पहले हमें strategy में प्रॉपरली कॉन्फिडेंस आना जरूरी हो जाता है। बहुत इंटरेस्टिंग और अमेजिंग strategy है, लाइक करे बिना मत जाइएगा। वैसे मेरे पास Bollinger band के बेसिस पे सेकंड strategy भी है। अगर आप चाहते हैं कि मैं सेकंड strategy भी लाऊं तो कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा। और अगर इस वीडियो में हमें 3 लाख से ऊपर व्यूज आते हैं तो Bollinger band की strategy का पार्ट 2 आपको मिल जाएगा। Happy learning and I will see you very soon.